हलो दोस्तो नमस्कार, study portal में आप सबका स्वागत है, मैं आपका साथी और guide डॉक्टर वीजे दोस्तो आज हम discuss करना शुरू कर रहे हैं education and academic portion के multiple choice questions दोस्तो जितने भी teaching line के अंदर principal और vice principal के exam होते हैं चाहे वो KVS में हो, NVS में हो, EMRS में हो, दिल्ली UPSC principal, vice principal हो या फिर अलग-अलग board में अलग-अलग राज्यों के अंदर हो, इस section से अच्छे कासे के उस्तन आते हैं कहीं पर 50 के उस्तन आते हैं, कहीं पर 70 नमबर के आते हैं, कहीं पर 40 या 30 नमबर के आते हैं ये section सब के लिए most important होता है, तो आईए हम सुरू करते हैं आज से एक चीज में और बता दूँ, 844-7410108 ये हमारा mobile और whatsapp नमबर है, calling whatsapp दोनों नमबर पर ये हैं और हम all over India के अंदर study matter प्रवाइड करवाते हैं, KVS, NVS, CTAT, UPTAT, SuperTAT, DTSB, UPSC और सभी teaching exam का अगर आप principle, wise principle या PRT, TGT, PGT के तयारी कर रहे हैं, तो इस नमबर पर call या whatsapp पर बात करके अपने घर पर notes मंगवा सकते हैं और घर बैठकर तयारी कर सकते हैं, क्योंकि आज कल हर कोई कहीं न कहीं जोब कर रहा है, और उसके साथ बड़े सहरों में जा करके, बाहर रह करके, रूटीन में classes करके, या coaching join करके, तयारी करना काफी मुश्किल हो जाता है, इसलिए पूरे notes का set आपको by career आपके घर बेजा जाता है, जिसमें paper one, paper two, दोना होता है, journal section plus post specific portion आपका पूरा होता है, अगर आपको PDF चाहिए, तो वीडियो के description से download कर सकते हैं, आईए शुरू करते हैं, ज्यादा time ना लगा करके, question number 1 देखिए, सबसे पहले question number 1 है, question number 1 है, dyslexia is associated mainly with difficult in, जो dyslexia है, उसके उपर question बहुत बा जाता है, यह कहता है कि dyslexia is associated mainly with difficulty, dyslexia से किस चीज में ज्यादा प्रेशानी होती है, reading में प्रेशानी होती है, speaking में होती है, speaking and hearing में होती है, या फिर hearing में होती है, यानि पढ़ने में होती है, बोलने में होती है, बोलने और सुनने में होती है, या फिर सुनने में होती है, द इसको आप लोग हिंदी में अगर सुनेंगे तो आप पठन बोलते हैं यह एक नियुरोजिकल डिसोडर है आम तोर पर बच्चे के सरीर में इसके लक्षन नहीं दिखते हैं और यह प्रोब्लम उसको है या नहीं है इस बात का पता भी हमें तब लगता है जब बच्चा स्कू की समझ्या है क्योंसर नंबर दो स्पेशल एजुकेशन इस रिलेटीड टू स्पेशल एजुकेशन जो है उसका संबंद किसके साथ है एजुकेशन फोर टैलेंटिट स्टूडेंट एजुकेशनल प्रोग्राम्स पोर डिफरेंटली एबल्ड ट्रेनिंग प्रोग्राम्स या training program for girls special education का संबन दोस्तो differently abled बच्चों के लिए है educational program for differently abled जो physical handicapped हैं जो दिव्यांग हैं जो differently abled बच्चे हैं उनके लिए ये educational प्रान होता है आप लोगों ने देखा होगा special beard कर रहे हैं special diploma कर रहे हैं तो ये आपका जो answer रहेगा वहाँ पर यहाँ पर भी आ जाएगा क्योस्तन नमबर तीन देखिए the educational provision for visually impaired is the educational provision for visually impaired is वी आई जिसको बोलते हैं आप लोग short में brelai method, talking calculator, tap recording या फिर all of these या all these तो यहाँ आपका answer रहेगा brelai method क्योस्तन नमबर चार फॉर्थ क्योस्तन है जिसको आप लोग CCE कहते हैं continuous comprehensive evaluation CCE system was introduced by in 2009 with the enactment of the right to education यह कह रहा है कि जो CCE को 2009 में introduce किया गया right to education के समय के दोरान या उसके जरूरत के लिए तो यह किसके दोरा किया गया CBSC ने introduce किया UGC ने किया SCRT ने किया या फिर IGNU ने किया यहां दोस्तों आप का अंसरा जाएगा CBSC CBSC के दोरा CCE को introduce किया गया 2009 में first page दो है first page of teacher training was initiated in October 2009 October 2009 के अंदर first page के दोरान इसको introduce किया गया और आप देखोगे इसको carried करने की बात आएगी हालांकि introduce करने की timing आपको यह दिखेगी लेकिन जब इसको धरातल पर लाया गया तो वह होते होते आपका 2009 दिसंबर तक का टाइम आए गया इसी दोरान आप देखोगे जब इसका second stage यह तो first stage की बात हो रही है लेकिन जब इसका second stage आपने देख के दोरान हुआ 2009 10 के दोरान हुआ और grading system भी आपका 9th class से पहली बार यहाँ पर शुरू किया गया और इसके दोरान काफी सारी आप लोगों न देखा होगा जैसे पहले stage में 6051 के आसपास school थे और 15497 के आसपास principal और teachers को यहाँ पर training भी दी गई थी तो यह पूरे का पूरा एक package शुरू किया गया था लेकिन आप अभी देखोगे as per latest rules cce pattern has been removed तो यह 2009 से लेकर के और जो latest तक का जो दोर चला यह आपका cce era रहा है इसको कह सकते हैं आप लोग तो यहाँ आपका अंसर जो है वह आपका cbsc रहेगा cce system was introduced by cbsc in 2009 with the enactment of the right to education question number आपका है question number next हम चलते हैं और next question हमारा है पांच हुआ the title of the report of education commission 1964-66 better known as kothari commission report is जो kothari commission के बारे में question बहुत बार पूछ लिया जाता है तो यह कहता है कि the title of education commission 1964-66 better known as kothari commission report is किस चीज के बारे में यह थी learning without burden and enlightenment and human society education and the people of india education and national development यहाँ आपका अंसर रहेगा d education and national development के बारे में kothari commission committee के बार रिपोर्ट यहाँ पर उसका जो title जो शीर्षक था वो यह रहा question number six which of the following is the apex body in the area of textbook designing and curriculum framework in india UGC, MHRD, NCTE या फिर NCERT answer आज आपका रहेगा NCERT question number seven as per right to education act 2009 minimum number of working days instructional hours in an academic year for class one to fifth will be कितने होने चाहिए class one to fifth के लिए तो यहाँ कहता है 200 working days आपका answer A is right answer here question number eight as per national curriculum framework जिसको आप लोग NCF 2005 कह दे हैं craft should be taught as subject के रूप में, project के रूप में, classroom exercise के रूप में या फिर all these answer आपका रहेगा project question number nine order to make the process of teaching learning of social science participate there is a need to introduce debate and discussion in the classroom this approach to learning will क्या होगा? option A, option B, option C और option D देखे option A देखे lead to lot of noise in the classroom and disturb the neighboring classes too B है कि both the learners and teachers alive to social realities आपका answer यहाँ पर B आ जाएगा question number ten level of motivation of student increase with interaction with level of motivation of students increase with interaction with किसी साथ interaction के से level of motivation of students increase होगा किसी से, peers, teachers, parents या all these तो आपका answer यहाँ पर D रहेगा all day question number eleven the principle of conditioning in learning were first established by पावलो, Skinner, Koller या फिर पियाजे answer आपका रहेगा पावलो question number twelve as shown by Koller, insightful learning is among human beings common, not quite, common, unusual, या फिर not possible answer आपका रहेगा common question number 13 which of the following is true about curriculum curriculum के बारे में कौन सी चीज जो है निमन लिखित में से सत्य है या सही है it is the foundation of teaching and learning ठीक है it is not just syllabi बिलकुल ठीक है it is not mentioning topic बिलकुल ठीक है तो आपका answer रहेगा all of these यानि D is the right answer here question number 14 corporal punishment क्या होता है corporal punishment के बारे में फूच रहा है must be given frequently must not be must not be given भी answer होगा question number आपका 15 which of the following areas is covered under the scheme of continuous and comprehensive evaluation CCE जो rule है यह कहता है कि which of the following areas is covered इस scheme के under में कौन से areas को covered किया गया यह आप से पूचा जा रहा है option देखिए personal and social qualities co-curricular activities attitudes and values तो मुझे लग रहा है इस तीनों में से तीनों ही ठीक रहेगा तीनों ठीक रहेगा तो answer आपका all these यानि D is right answer question number 16 having immediate sensory contact with the actual object in learning is called क्या कहा जायेगा इसको यह आपको बताना है which areas experience direct experience direct experience आपका answer रह जाएगा question number 17 because of the limitation of the classroom situation in most of the Indian school textbook is considered desirable, necessary, irrelevant या none of the, none of these आपका answer आजायेगा इसमें necessary because of the limitation of the classroom situation in most of the Indian school textbook is considered necessary question number आपका 18 यने 18 which of the following approach is used by teacher for motivating children which of the following approach is used by teacher for motivating children बच्चों को motivate करने के रहे teacher निम्बलकित में से कोन सी approach को use करते हैं आम तोर पर compulsion, praise, coercion या all this सभी को use किया जाता है समय समय पर सभी चीजों की जरूत पड़ती है क्योंकि थोड़ा सा जरूत इनकी हर अपने इसाब से रहेगी question number 19 PIAJ is mainly known for studying PIAJ is mainly known for studying किसी को study के लिए ज्यादा तर जाना जाते है cognitive development आपका answer यहां पर B is right answer question number 20 question number 20 according to RTE Act 2009 all private schools shall be required to enroll children from weaker section and disadvantaged community in their incoming class to the extent of कालिस्तान ओफ देर एन्रोल्मेट 40% 25% 50% और 10% आपका answer यहां 25% रहेगा 25% weaker section के दुआरा आप लोगों को अलग अलग उसमें देखाऊगा article 143 and 134 जिस तरीके के अलग-अलग समय पे आप लोगों को जुरुत परती धन 134 के according आप लोगों को यह रहेगा हर private school के अंदर weaker section के लिए seat रखी गई है और शुरू-शुरू में जब कानुन बणा तो काफी साधी खामिया रही लेकिन Supreme Court के आदोस्यों के दवारा और सरकारों के इसको पर धान देने के बाद अब जैसे जैसे आगे स्थितियां बढ़ रही है इनको फी फेर रूप से यूज किया जा रहा है तो अब next वाले में आगए के question हम discuss करेंगे एक बार फिर वह एक होँगा अगर आप किसी भी line के अंदर teaching line के अंदर तयारी कर रहे हैं खास करके principle, wise principle वगरा के लिए तो आप लोग हमारी series के साथ जुड़े रहे हैं लगवग 55 से 60 lecture से questions के लेकर आएंगे हम इस तरीके के जिसमें 1000 से 12 questions हर topic के आपके होंगे, चाए administration finance हो, चाए आपका civic academic का portion हो, child development पैट्जी वाला का portion हो, supplementary rule वाला हो, central rule वाला हो या पिर उसके अलावा journal section के sections हो, उन सब को हम दिरे-दिरे करके cover आपके लिए करेंगे, और इस नमबर पर call या, WhatsApp पर बात करके notes order कर सकते हैं अगर PDF आपको चाहिए, तो वीडियो के description से आप लोग सभी प्रकार की PDF को download कर सकते हैं चैनल को subscribe कर लेजिए और हर रोज हमारी वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहेए